इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Olsivir Capsule एक एंटीवायरल दवा है जिसका इस्तेमाल इन्फ्लुएंजा फ्लू के साथ साथ स्वाइन फ्लू कोष्टक एच एक एन एक वायरस के इलाज और इसकी रोकथाम के लिए किया जाता है। यह फ्लू वायरस इन्फेक्शन के लक्षणों जैसे कि बंद या बहती नाक, गले में खराश, खांसी, शरीर में दर्द, थकान, सिरदर्द, बुखार और ठंड लगने से राहत दिलाने में मदद करता है। Olsivir Capsule फ्लू वायरस को शरीर के अंदर फैलने से रोकता है। इन्फ्लुएंजा, जिसे आमतौर पर फ्लू के रूप में जाना जाता है, वायरस के कारण होने वाला इन्फेक्शन है। यह दवा केवल डॉक्टर द्वारा बताए जाने पर ही ली जानी चाहिए। डॉक्टर द्वारा दी गई खुराक और अवधि अनुसार ही इसका इस्तेमाल किया जाना चाहिए। इसे भोजन के साथ या भोजन के बिना भी लिया जा सकता है। हालांकि इसे भोजन के साथ लेने से बीमार महसूस होने या बीमार होने की संभावना, मिचली आना या उल्टी कम हो सकती है। बेहतर महसूस होने के बावजूद भी दवा की कोई खुराक ना छोड़ें और इलाज का कोर्स पूरा खत्म करें। दवा को बहुत जल्दी बंद कर देने से इन्फेक्शन फिर से हो सकता है या यह आपको फ्लू से सुरक्षित रखने में असफल बना सकता है। कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में मिचली आना, उल्टी, पेट दर्द और डायरिया, दस्त शामिल हैं। ये साइड इफ़ेक्ट अधिकांशतः दवा की पहली खुराक के बाद होते हैं और आमतौर पर इलाज जारी रहने के बाद बंद हो जाते हैं। अगर ये साइड इफ़ेक्ट्स लंबे समय तक बने रहते हैं तो कृपया अपने डॉक्टर से परामर्श लें। इसे लेने से पहले अगर आपको दिल, लिवर या किडनी से संबंधित कोई समस्या है तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं। शराब पीने से बचें क्योंकि इससे लिवर को नुकसान होने का जोखिम बढ़ सकता है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली माताओं को इस दवा का इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।